Hi all, this is Awnish Tiwari and uh, I welcome all of you. Uh, today we are going to talk about the three new laws enacted by the Parliament of India. आज हम लोग उन तीन लॉज के बारे में चर्चा करेंगे जो हमारे पार्लियामेंट ने रिसेंटली बनाए हैं। उनका एनेक्टमेंट तो हो गया है लेकिन एनफोर्समेंट बाकी है। तो मैं अक्सर देख रहा हूँ आजकल कि जो भी लोग judiciary की तैयारी कर रहे हैं, चाहे जो यंग लॉयर्स हैं वो भी, या और भी लोग जो एलएलबी कर रहे हैं एट्सेट्रा, वो काफ़ी चिंतित हैं कि क्या ये तीनों लॉज अभी से ही एनफोर्स्ड हो गए हैं या इनका मतलब कि करना क्या है फ़िलहाल। Means there is a you know state of confusion in everyone's mind regarding the you know three new enacted laws. तो आज उन सारे कन्फ्यूजन्स को मुझे दूर करना है और आपके साथ मैं चर्चा करने के लिए एक विषय लेकर आया हूँ जिसमें हम लोग जो हमारे पास अभी एग्जिस्टिंग लॉज हैं तीनों और उसके करस्पॉन्डिंग जो तीनों नए लॉज बनाए गए हैं उनका एक मतलब ओवरव्यू हम लोग लेंगे आज। और ये देखना हमें है कि उन तीनों नए लॉज के स्वरूप क्या हैं, उनका जो कनेक्शन है एग्जिस्टिंग लॉज के साथ वो कनेक्शन क्या है, या वो कब से इफेक्टिव होंगे, उनका फ्यूचर क्या है, मतलब कि कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें होने वाली हैं या कैसी चीज़ें हो रही हैं, इन सारी दुविधाओं को, इन सारे डिलेमास को, इन सारे सस्पिशंस को, इन सारे कन्फ्यूजन्स को आज हम लोग दूर कर देंगे। क्योंकि इसको दूर करना ज़रूरी है, क्योंकि तैयारी करने वाले जो भी स्टूडेंट्स हैं पर्टिकुलरली judiciary एग्जाम्स की, उनके मन में काफ़ी दुविधा है इस बात को लेके कि हम नए वाले लॉज पढ़ें या पुराने वाले ही पढ़ें, कौन सा सिलेबस हमारे लिए आएगा, मतलब काफ़ी कन्फ्यूजन है। तो let's talk about these three laws. तो सबसे पहले मैंने एक चार्ट बनाया है जिसके अंदर मैंने थ्री कॉलम्स बनाए हैं। पहले कॉलम में क्या है, सीरियल नंबर है। दूसरे वाले में थ्री एग्जिस्टिंग लॉज जो हमारे पास पहले से ऑलरेडी हैं, और तीसरे कॉलम में लिखा है three corresponding new enacted laws, जो नए लॉज बन के तैयार हैं उनको मैंने राइट साइड में लास्ट कॉलम में थर्ड कॉलम में लिख रखा है। तो आप लोगों को मालूम है कि जो हमारे पास तीनों एग्जिस्टिंग लॉज हैं उनमें से मैंने पहले नंबर पर लिखा है आईपीसी को, आईपीसी 1860 को लिखा है, दूसरे पर लिखा है इंडियन एविडेंस एक्ट 1872 और तीसरे पर लिखा है सीआरपीसी 1973। इसके बारे में तो हमें आइडिया है क्योंकि इसको हम लोग पढ़ चुके हैं और जो लोग नए हैं इस फील्ड में पढ़ भी रहे हैं आजकल। लेकिन जिस दिन से ये नए करस्पॉन्डिंग लॉज बने हैं, जैसे अगर मैं कहूँ कि आईपीसी के लिए जो नया लॉ बन के तैयार है उसका नाम है, शॉर्ट में उसको हम लोग बीएनएस बोल रहे हैं, और उसका पूरा नाम क्या है, भारतीय न्याय संहिता 2023। तो आईपीसी के लिए नया लॉ जो बन के तैयार हुआ है उसका नाम क्या है, बीएनएस हम लोग बोलेंगे शॉर्ट में, ताकि बोलना थोड़ा आसान रहेगा।
और इंडियन एविडेंस एक्ट 1872, ये जो एग्जिस्टिंग लॉ है, इसको कौन लॉ रिप्लेस करने वाला है फ्यूचर में, उसका नाम है बीएसए, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, इसका पूरा नाम है भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023। और जो तीसरा लॉ है जिसको हम लोग सीआरपीसी के नाम से जानते हैं, जो एग्जिस्टिंग लॉ है जो हमारे पास ऑलरेडी है, उसको कौन सा नया वाला लॉ रिप्लेस करने वाला है, तो उस नए लॉ का नाम क्या है, शॉर्ट में उसको बोलते हैं बीएनएसएस 2023, और उसका पूरा नाम क्या है, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023। तो सबसे पहला टास्क जो सभी एस्पिरेंट्स के लिए है कि आप करस्पॉन्डिंग नाम याद कर लो। आईपीसी को क्या बोलेंगे, बीएनएस बोलने वाले हम लोग हैं। इंडियन एविडेंस एक्ट को क्या बोलने वाले हैं, पूरा लिखा हुआ है, देख लो, बीएसए, सीआरपीसी को हम लोग क्या बोलने वाले हैं, बीएनएसएस। ठीक है, तो ये बहुत ही छोटा टास्क है, ये कोई भी स्टूडेंट कर सकता है, कोई भी एस्पिरेंट कर सकता है, और करना ही होगा आने वाले टाइम में धीरे धीरे। ठीक है, तो पहला टास्क हमने कंप्लीट कर लिया है। दूसरा टास्क ये है कि मेरे पास तीन वर्ड्स हैं, तीन वर्ड्स, उन तीनों वर्ड्स को समझना बहुत ही ज़रूरी है। और तीनों वर्ड्स क्या है, मैं यहाँ बोर्ड पर लिख रहा हूँ आपके सामने। पहला है बिल। जिस भी इंसान को समझना है कि ये तीनों लॉज बन के तैयार हो गए हैं, इसका मीनिंग क्या है। अगर मैं वर्ड बोलता हूँ एनेक्टमेंट, तो एनेक्टमेंट शब्द का मीनिंग क्या है। अगर मैं बोलता हूँ वर्ड एनफोर्समेंट, तो एनफोर्समेंट वर्ड का मीनिंग क्या है। अगर इन तीनों वर्ड्स को आप समझ जाओगे तो चाहे वो एग्जिस्टिंग लॉज हों और चाहे आने वाले लॉज हों जो बन के तैयार हैं बेसिकली, उनको समझना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो पहले नंबर पर लिखा मैंने क्या, बिल। दूसरे में मैंने वर्ड लिखा है एनेक्टमेंट, और तीसरे नंबर पर लिखा है मैंने एक वर्ड एनफोर्समेंट। ठीक है, तो आपने बिल का जिक्र तो बहुत बार किया भी होगा, सुना भी होगा। आप टेलीविजन ऑन करते हो तो कई बार आप देखते हो कि पार्लियामेंट के अंदर भी या किसी स्टेट के लेजिस्लेचर के अंदर भी डिबेट चलता रहता है कि गवर्नमेंट ये बिल लेके आई है और उसके ऊपर डिबेट चल रहा है, अल्टीमेटली उस बिल के ऊपर वोटिंग भी होती है। मतलब क्या है कि बिल एक डॉक्यूमेंट का नाम है। What is the bill? Bill is a document and that document contains the policies, the laws proposed by the government. Government अगर कोई नया लॉ लेके आना चाहती है तो उसके लिए सबसे पहले एक रॉ ड्राफ्ट रेडी किया जाता है और उस ड्राफ्ट को हाउस में हम लोग पेश करवाते हैं। तो चाहे उसको पेश किया जाए कहाँ पे, लोकसभा में, या उसको पेश किया जाए राज्यसभा में, it depends, हमें उधर नहीं जाना है। हमें जाना कहाँ पे है कि एक बिल है, एक डॉक्यूमेंट है जो कि बिल्कुल you know initial stage पे है, अभी ड्राफ्ट तो रेडी है लेकिन हाउस के अंदर उसके ऊपर डिबेट करना बाकी है और उसको हम लेके आ रहे हैं बेसिकली हाउस के अंदर। वो हाउस हमारा पार्लियामेंट भी हो सकता है, वो हाउस स्टेट लेवल पे हमारा लेजिस्लेचर मतलब विधानसभा, विधानमंडल जो भी हमारे पास है वहां पे भी हो सकता है।
ठीक है, तो उसमें भी हम लोग अभी नहीं जाएंगे क्योंकि वो चीजें अलग हैं हमारे से। फिलहाल हमें समझने की बात है कि bill is that proposed law कह लो इसको, जो लॉ आने वाला है उसका प्रपोजल है फॉर्मल वे में, रिटन फॉर्म में, जिसको हम लोग हाउस के अंदर लेके आए हैं उसके ऊपर डिबेट करने के लिए। अब मान लो कि हाउस के अंदर बिल आ गया, उसके ऊपर डिबेट भी हो गया और उसके ऊपर वोटिंग भी हो गई और हाउसेस ने उसको पास भी कर दिया। ठीक है, मतलब कि जो मेंबर्स हैं उनकी वोटिंग हुई, वो बिल पास हो गया। अब पास होने के बाद क्या करना है, और वही बिल जब हाउसेस के थ्रू पास कर दिया जाएगा तो उस पास्ड बिल को हम लोग लेके जाते हैं कहाँ पे, या तो अगर पार्लियामेंट ने लॉ बनाया है तो वो बिल जाएगा हमारे ऑनरेबल प्रेसिडेंट के पास। अगर वो बिल पास किया गया है किसी स्टेट लेजिस्लेचर के थ्रू तो वो बिल जाएगा हमारे ऑनरेबल गवर्नर के पास। मतलब ये मैकेनिज्म हमारे पास है, मतलब कि बिल पास कर दिया गया और उसके बाद हम लोग लेके जाते हैं कहाँ पे, प्रेसिडेंट के पास, और वहां पे एक शब्द इस्तेमाल होता है जिसका नाम है एसेंट। मतलब कि हमारे ऑनरेबल प्रेसिडेंट पार्लियामेंट के द्वारा पास किए गए बिल के ऊपर जिस दिन अपना सिग्नेचर कर देंगे, जिस दिन उनका ऑफिशियल सील उसके ऊपर लग जाएगा, उस डेट को हम लोग बोलते हैं कि yes this is the date of enactment. मतलब कि पहले बिल आया, बिल हाउसेस के थ्रू पास कर दिया गया और वो बिल पहुंच गया हमारे पार्लियामेंट ऑनरेबल प्रेसिडेंट के पास और प्रेसिडेंट साहब का भी एसेंट उसके ऊपर मिल गया, तब जाके हम कहते हैं कि now that bill has become an act. अब जाके वो जो बिल था उसको हम लोग एक्ट कह सकते हैं। और एसेंट का इतना ज्यादा वैल्यू है कि अगर प्रेसिडेंट ने एसेंट नहीं दिया है तो उसको हम लोग एक्ट नहीं बोलेंगे। ठीक है, इसका मतलब कि प्रेसिडेंट का एसेंट मिलेगा एक particular on a particular date, particular date, और उसी डेट को बोलते हैं डेट ऑफ एसेंट। तो जिस दिन एसेंट मिल गया प्रेसिडेंट का, वही डेट होता है डेट ऑफ एनेक्टमेंट, कि हमारा लॉ अब बन के तैयार है। ठीक है, तो ये तो हुआ हमारा कॉन्सेप्चुअल you know journey. लेकिन अब इस कॉन्सेप्ट को हम लोग लागू कर देंगे किसके ऊपर, हमारे तीनों जो नए लॉज आए हैं, चाहे वो बीएनएस हो, चाहे वो बीएसए हो, चाहे वो बीएनएसएस हो, वो तीनों जो लॉज हैं अभी इसी स्टेज पे हैं। कहां पे? यहां पे। अगर मैं कहूं तो हमारे तीनों जो लॉज हैं उनका स्टेज यही है, चाहे वो बीएनएस हो, चाहे वो बीएसए हो, चाहे वो बीएनएसएस हो, ये तीनों लॉज हमारे बन के तैयार हैं। मतलब कि पार्लियामेंट ने उनको पास कर दिया है और हमारे ऑनरेबल प्रेसिडेंट श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी हैं, उन्होंने उसके ऊपर अपना एसेंट भी दे दिया है। मतलब कि तीनों लॉज इनेक्टेड हो चुके हैं, बन के तैयार हैं, मतलब कि उनका इनेक्टमेंट कंप्लीट हो चुका है। तो बीएनएस और बीएसए कहो चाहे बीएसएस कहो, इनका इनेक्टमेंट।
जो है इट इज कंप्लीट और इनका एनेक्टमेंट कंप्लीट हो चुका है, वो डेट कौन सा होगा? वो डेट वही होगा जो हमारे ऑनरेबल प्रेसिडेंट श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने अपना एसेंट दिया होगा ना तीनों लॉज के ऊपर, वही डेट डेट ऑफ एनेक्टमेंट कहलाएगा। तो वो डेट कौन सा है? ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर 2023 का। इसी डेट को हमारे प्रेसिडेंट ने इन तीनों लॉज के ऊपर अपना एसेंट दिया है, तो ये डेट हमारे लिए डेट ऑफ एनेक्टमेंट कहलाएगा। अब रही बात इसके एनफोर्समेंट की, तो एनफोर्समेंट के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट एक अलग से डेट निकालेगी अपने ऑफिशियल गैजेट में, और उस डेट से हम लोग मानेंगे कि हाँ ये तीनों लॉज इफेक्टिव हो गए। अब सवाल यह उठता है कि क्या एनेक्टमेंट कर देने से ही क्या वो लॉज इफेक्टिव हो गए हैं? क्या वो लॉज एनफोर्स हो चुके हैं? क्या हमारे कंट्री में वो लॉज लागू हो चुके हैं? तो इसका आंसर है कि नहीं। जैसे आपको एक लेमैन की तरह अगर समझाऊं तो जैसे मान लो कि किसी ने अपना एक मकान बनाया है, नया घर बनाया है, और हम लोग हाउस वार्मिंग करते हैं या उसको हम लोग अदरवाइज बोलते हैं गृह प्रवेश करना। तो घर तो बन के तैयार है लेकिन उसका गृह प्रवेश बाकी है, मतलब कि उसके अंदर अभी हम लोग जाकर रहते नहीं हैं, वो घर अभी चालू नहीं हुआ। ठीक है, इसका मतलब ठीक उसी प्रकार से ये तीनों लॉज बन के तो तैयार कर दिए गए हैं, लेकिन अभी तक ये लागू नहीं हुए हैं। लागू करने के लिए भी एक डेट निकालेगी सेंट्रल गवर्नमेंट, और जिस डेट को भी निकाले वो उनका प्रेरोगेटिव है। तो जिस डेट को ऑफिशियल गैजेट में नोटिफाई कर दिया जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू, उस डेट से ये तीनों लॉज इफेक्टिव होंगे। बन के तैयार हैं, मतलब कि एनेक्टमेंट हो चुका है, लेकिन एनफोर्समेंट बाकी है, उसका लागू होना बाकी है, और उसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट एक अलग से ऑफिशियल गैजेट में डेट नोटिफाई करेगी और उसी डेट से ये तीनों लॉज इफेक्टिव होंगे। तो अगर आज के डेट में आपसे पूछ ले सवाल कि क्या ये तीनों लॉज इफेक्टिव हैं, आंसर इज नो। अगर कोई पूछ ले कि क्या इन तीनों लॉज का एनफोर्समेंट हो चुका है, आंसर इज नो। और आंसर नो क्यों है? क्योंकि ऑफिशियल गैजेट में अभी इसको नोटिफाई नहीं किया गया है। क्या नहीं किया गया है? इसके डेट ऑफ एनफोर्समेंट को नोटिफाई नहीं किया गया। थोड़ा सा ध्यान देने की बात है कि मैं बार बार उस डेट को नोटिफाई करने की बात कर रहा हूं। इन तीनों लॉज को ऑफिशियल गैजेट में नोटिफाई कर दिया गया है, ये अलग बात है, लेकिन फिर से दोबारा एक डेट निकाला जाएगा और उस पर्टिकुलर डेट को भी नोटिफाई किया जाएगा ऑफिशियल गैजेट में, तो वो डेट का नोटिफिकेशन आना अभी बाकी है।
मतलब कि वो तीनों वर्ड्स जो मैंने लिखे थे यहाँ पे, बिल, इनैक्टमेंट और एनफोर्समेंट। तो अब ये तीसरा जो स्टेज है ना, थर्ड स्टेज जो है, थर्ड स्टेज जिसके अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट वो डेट निकालेगी जिस डेट को इन तीनों लॉज को एनफोर्स किया जाएगा। मतलब कि उसी पर्टिकुलर डेट से तीनों लॉज हमारे कंट्री के अंदर लागू हो जाएंगे। इसका मतलब कि it is still pending, still pending, ठीक है। मतलब कि आज का डेट जो भी हो, आज का डेट जो भी हो, सात तारीख हो, आठ तारीख हो जनवरी का, अभी तक इन तीनों लॉज को एनफोर्स नहीं किया गया है, इनको लागू नहीं किया गया है। ये अलग बात है कि मार्केट में आप देखोगे कि अलग-अलग जो पब्लिशर्स हैं वो अपना अपना बेयर एक्ट निकाल के बेच रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, उनको बेचने दो। हालांकि आपको भी अगर आइडिया लेना हो कि एक्चुअली उसमें है क्या, तो उसको लेके आप देख सकते हो, इसकी मनाही नहीं कर रहा हूं मैं। लेकिन जहां तक आपके examination का सवाल है, तो अभी भी जो भी एग्जाम्स के नोटिफिकेशन आ चुके हैं, या रिसेंटली देखा मैंने कि हरियाणा का नोटिफिकेशन आया है, कुछ ही दिन पहले की बात है, तो उसके अंदर भी सिलेबस जब देखोगे आप तो आपका एग्जिस्टिंग लॉज ही उसके अंदर भी मेंशन किए गए हैं आपके सिलेबस में। इसका मतलब कि अभी आपको पैनिक करने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है, आपको उसके बारे में ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। हाँ, सोचना कब पड़ेगा आपको? जब वो तीनों लॉज एनफोर्स कर दिए जाएंगे उसके बाद। तो मुझे, मेरा ख्याल है कि जब तक एनफोर्समेंट नहीं हुआ है तो चाहे किसी भी स्टेट के judiciary का नोटिफिकेशन आएगा, उसमें आपको हमारे एग्जिस्टिंग लॉज ही सिलेबस में पढ़ने होंगे, आपको अभी नए लॉज के बारे में सोचने की जरूरत नहीं है। हाँ, आपको थोड़ा सा वेट एंड वॉच करना होगा। और वेट एंड वॉच किस काम का, किस बात का? आपको वेट एंड वॉच इसी के लिए करना है कि सेंट्रल गवर्नमेंट कब इन तीनों इनेक्टेड लॉज को एनफोर्स करती है। तो जब से एनफोर्समेंट हो जाएगा उसके बाद जो नोटिफिकेशंस आएंगे उनको थोड़ा सा लोग पढ़ेंगे। और मेरा अनुमान है कि एनेक्टमेंट के बाद अगर कोई नोटिफिकेशन आता है, चाहे वो बिहार का है, चाहे यूपी का है, चाहे दिल्ली का है, तब शायद जाके उस नए नोटिफिकेशन में इन तीनों लॉ, नए लॉज को मेंशन किया जाएगा। तो ये फ्यूचर की बातें हैं, तो फ्यूचर तो फ्यूचर ही होता है ना, आज तो वो चीज़ है नहीं हमारे सामने। तो फ्यूचर में जब भी होगा उस हिसाब से उसको हम लोग हैंडल कर लेंगे। उसके लिए आपको अभी से पैनिक करने की बिल्कुल ही ज़रूरत नहीं है। हाँ, एक बिल्कुल you know aware जो होता है सिटीजन, उसकी तुलना अगर की जाए हम लोगों से, तो यस, हमें भी चीज़ों से अवेयर रहना ज़रूरी है। तो एक जनरल अवेयरनेस के तौर पे इन तीनों लॉज के बारे में आप पढ़ सकते हैं, ऑफ कोर्स यस, जो चेंजेस हुए हैं आप उसको देख सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है। हाँ, लेकिन आपके examination में अभी उन तीनों लॉज से कोई क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। अब बात आती है कि हमने ये तीनों चीज समझ लिया कि बिल क्या होता है और एनेक्टमेंट क्या होता है और एनफोर्समेंट क्या होता है।
ठीक है। अब एक ग्रे एरिया जो मुझे लग रहा है जो आपके सामने आ सकता है फ्यूचर में, वो ये है कि मान लो कि कोई आदमी अभी हरियाणा की तैयारी कर रहा है तो वो पुराने सब्जेक्ट ही पढ़ेगा जिसमें से तीनों पुराने लॉज वाले होंगे। पुराने उनको नहीं बोलना चाहिए हम लोगों को, क्योंकि वो एग्जिस्टिंग है, अभी भी हमारे कंट्री के अंदर चल रहे हैं वो, तो वो एग्जिस्टिंग लॉज हैं, ठीक है। तो मान लो कि किसी ने हरियाणा की तैयारी शुरू कर दी है और मान लो कि अगले एक महीने में, चाहे दो महीने में, चाहे तीन महीनों के अंदर अगर इन तीनों लॉज को सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है, एनफोर्स करवा देती है, ठीक है। तो उस टाइम पे आप हरियाणा की तैयारी तो हालांकि अपने इस नोटिफिकेशन के हिसाब से ही करेंगे, लेकिन अगर मान लो कि उस नोटिफिकेशन के बाद मान लो कि हिमाचल का नोटिफिकेशन आ गया या उत्तराखंड का आ गया और उन लोगों ने नए लॉज को अपने नोटिफिकेशन में डाल दिया और आपको हरियाणा भी देना है एक तरफ, दूसरी तरफ उत्तराखंड भी देना है आपको, या हिमाचल भी देना है, तो उस वक्त आपको थोड़ा सा मेहनत ज़्यादा करना होगा और उस टाइम पे आपको अब नए लॉज को भी पढ़ना ज़रूरी होगा। तो मेरा अनुमान है, मेरा गेस है कि ये जो शिफ्ट होगा ना, एग्जिस्टिंग लॉ से नए लॉज की तरफ शिफ्ट होना, ये बहुत बड़ा टास्क नहीं है, क्योंकि मैंने देखा है, तो मैंने जहाँ तक कॉन्सेप्ट को देखा है, तीनों लॉज के जो मेजर कॉन्सेप्ट्स हैं और जो मेजर प्रोविजंस हैं उनको टच नहीं किया गया है, ठीक है। तो आपको बिल्कुल ही ये बात नहीं सोचनी है कि अरे पुराने को तो पढ़ लिया, अब फिर से उतना ही मेहनत करना होगा नए वाले को पढ़ने के लिए, ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। ये मान के चलो कि 95 टू 98% चीज़ें जो एग्जिस्टिंग वाले में है वही बातें नए वाले में भी होंगी। हाँ, एक चीज़ ज़रूर है कि प्रोविजंस का नंबर रीशफल कर दिया गया। किसी के अंदर मान लो कि मर्डर एक पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर हुआ करता था तो उसका सेक्शन नंबर बदल जाएगा, कंटेंट नहीं बदलेगा, उसका कॉन्सेप्ट नहीं बदलेगा, लेकिन नंबर्स का जो प्रोविजंस के नंबर्स हैं उसमें शिफ्ट होगा। तो हमें एक पीडीएफ बनाना होगा उस टाइम पे, तो हम लोग पीडीएफ के जरिए उसको पढ़ लेंगे। तो आपको बिल्कुल ही घबराने की, पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। आज से मेरे शब्दों को अपने पास रख लो, डायरी में इसको लिख लो। जो आपकी तैयारी चल रही है बिल्कुल राइट पैटर्न पे चल रही है, उसी के साथ आगे बढ़ना है। हाँ, इंतज़ार करना है कि सेंट्रल गवर्नमेंट कब इन तीनों लॉज को एनफोर्स करती है। एनफोर्समेंट हो जाएगा और उसके बाद किन किन स्टेट्स का नोटिफिकेशन आता है उनको भी देख लेंगे, और उस नोटिफिकेशन में अगर नए लॉज का जिक्र होगा तो थोड़ा सा हम लोग कंपैरेटिव तरीके से पढ़ लेंगे। और कंपैरिजन में क्या होगा, वही पुरानी बातें हैं, बस लोकेशन बदल जाएगा कि पहले सेक्शन नंबर ये था, नए वाले में सेक्शन नंबर ये है, इसके बियॉन्ड उसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है।
तो अगर पुराने लॉज पढ़ रहे हो, क्लास के अंदर पढ़ रहे हो, पढ़ते रहो पढ़ते रहो। अगर क्लास में पढ़ रहे हो तो पुराना सिलेबस खत्म हो जाएगा, उसके तुरंत बाद हर सब्जेक्ट के ऊपर, इन तीनों की बात कर रहा हूं मैं, आपके लिए एक, दो या तीन क्लासेस हम लोग अरेंज कर देंगे और उन तीन क्लासेस के अंदर जो चेंजेस हुए हैं हम लोग उसको कॉम्प्रिहेंसिवली एड्रेस कर लेंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। आपको घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, rest assured from our side, और हम लोग आपके लिए हमेशा अवेलेबल हैं। ठीक है, तो आप अपने क्वेरीज, क्वेश्चंस हमें सेंड कर सकते हैं, हमारे चैनल पर जाके आप लाइक कर सकते हैं वीडियोस हमारे, उसको आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको मन करता है हमसे कांटेक्ट करने का, हमसे बातें करने का, तो आपका स्वागत है, यू आर वेलकम. ये सारी चीज़ें, तमाम चीज़ें आपके लिए ही बनाई जा रही हैं। तो इन्हीं शब्दों के साथ आज मैं विदा लेता हूँ। Thank you so much. I will meet you guys with the next video. Thank you so much. Have a great time.